क्या आप भी उन लोगों में से एक हैं जिने कुत्ते पसंद हैं या फिर आप घर में कुत्ता पालने का प्लैन बना रहे हैं तो ये वीडियो आपको ज़रूर देखनी चाहिए ऐसे बहुत से क्यूट और लविंग कुत्ते हैं जो किसी भी जगा पर इजिली एज़स्ट हो जाते हैं तो चलिए आज आपको बताते हैं दुनिया के 10 सबसे क्यूट और फणी डॉग्स के बारे में जो आपके दिल को जीत सकते हैं तो बिना टाइम वेस्ट किये चलते हैं हमारी लिस्ट की तरफ इंडिया में मॉस्ट पॉपॉलर डॉग्स की रैंकिंग में लेब्रा डॉग्स नंबर वन पोजीशन पर है वो इसलिए क्यूंके यह हट टाइप की फैमिली के साथ रह सकते हैं यह फर्स टाइम डॉग ओनर के लिए भी बहुती अच्छे होते हैं इन्हें ट्रेनिंग दे से भोखना शुरू कर देता है और घरवालों को ऐसा करने से रोकता है यह दिखने में बहुती खुबसूरत और सॉफ्ट नेचर के होते हैं नामबर नाइन डाक्स हंड इस टॉग को सौसिज डॉग के नाम से भी जाना जाता है यह डॉग छोटी लेक्स और बड़े कानों क साथ लंबी बॉडी वाले होते हैं इनके बाल सॉफ्ट और शाइनी होते हैं यह डॉग बड़े ही फ्रेंडली नेचर के होते हैं यह चोटे चोटे गोल्स में कूस सकते हैं जिसकी वज़ा से पहले के जमाने में इनका इस्तमाल खरगोश के शिकार के लिए किया जाता था यह क्यूड तो होते ही हैं साथ में शरारती भी बहुत होते हैं इनको घर में पालना मतलब पूरा दिन आपको इनकी नहीं नहीं शरारते देखने को मिलेंगी नामबर एट पूडल नेक्स्ट इस्टॉक की हम बात करने वाले हैं उसका नाम है पूडल ये एक ऐसा डॉग है जो के तीन अलग-अलग वराइटीज में आता है जिसमें पहला है स्टैंडर्ड पूडल दूसरा है मिनियेचर पूडल और आखिर में आता है नाम अलग-अलग हैं उसी तरह ये खुद भी एक दूसरे से अलग हैं इन डॉग्स में हमें चोटे से लेकर बड़े साइस देखने को मिल सकते हैं और चोटा पूडल जितना क्यूट होता है उतना ही बड़ा पूडल भी क्यूट होता है सबसे चोटे वाले का नाम पूसरत लगते हैं और बहुत से लोग इनकी अलग-अलग हैर स्टाइलिंग भी करवाते हैं साथ ही ये आम डॉग्स के मुकाबले में काफी समझदार होते हैं अगर हमें इने किसी नई चीज़ की ट्रेनिंग देनी हो तो ये डॉग्स वो चीज़ बहुत ही जल्द सीख ल लोयल होते हैं नामबर सेवन शीबाइनो ये डॉग जापान का सबसे फेमस डॉग है शीबाइनो असल में बेहद ही खास है कुछ जगों पर इस स्माइल डॉग के नाम से भी जाना जाता है ये इसलिए क्योंके इन डॉग्स के चेहरे पर हमेशा ही अलग सी और क्यूर सी स् इने ट्रेन करना थोड़ा मुश्किल काम होता है लेकिन दुनिया भर में बहुत से लोग इन्हें अपने घरों में पालना बेहत पसंद करते हैं नामबर सिक्स जैक रसल टैरियर ये क्यूट डॉग्स आपकी लाइफ को प्यार और खुशी से भर देंगे सिर्फ इनको प्यानी हरकते करते ही दिखाई देंगे वहीं करके बाहिर ये अचानक से अनेरजैटिक और हाइपर एक्टिव और खेलने वाले बन जाते हैं और इतना खेलते हैं कि आपको तका देंगे क्यूंके ये काफी पूर्टीले और फास्ट होते हैं ये डॉग्स थोड़े इमोश नामबार फाइफ पाग इस टॉग को कौन नहीं जानता ये इंटेलिजन्ट, क्यूट, अडॉरेबल और कॉम्पैक्ट होते हैं जो कहीं भी एजिली फिट हो जाते हैं अगर इनको चोटा पैकेट बड़ा धुमाका कहा जाए तो गलत ना होगा क्यूंके होते तो ये बिलक अब मूड को समझते हैं और उन्हें खुश करने में कोई कसन नहीं छोड़ते इनको शेडो के नाम से भी जाना जाता है क्यूंके ये बड़े ही क्यूटली अपने माली का शेडो की तरह पिछा करते हैं और उनका धिहान अपनी तरफ खैंचने की सारी कोशिश करते हैं ऐसी कुटा पालने की पहली डिमांड भी यही होती है ये कुटे इंटेलिजन लावेबल एंड लॉयल होते हैं जितने जादा ये प्यार से बड़े लोगों के साथ खेलते हैं उससे भी जादा प्यार और केर के साथ ये छोटे बच्चों के साथ रहते हैं ये बड़े कुटे ब अब हमें कहीं बाहिट जाना होता है तो पेट्स की बड़ी मुसीबत बन जाती है कि इनका क्या किया जाए ये प्रॉब्लम सेंड बर्नाट के साथ नहीं जेलना पड़ती ये घर में बिना किसी प्रॉब्लम के भी अकेले रह सकते हैं नामबर थ्री माल्टीस माल्टीस डोग दिखने में छोटे और क्यूट होते हैं आम में से बहुत से लोगों ने इन डोग्स को शायद देखा भी होगा जो कि दुनिया के सबसे खूबसूरत डोग्स की लिस्ट में आते हैं इन कुतों के बाल लंबे और सिल्की होते हैं जो कि इनके पाउं तक भी बढ़ सकते हैं इसकी वज़ा से ये और भी ज्यादा हूपसूरत लगते हैं अगर हम इनके बेहेव के बारे में बात करें तो वो भी इनी की तरह बहुत ही प्यारा होता है ये अपनी फैमली के साथ बड़े ही मिलजूल कर रहते हैं ये डॉक्स काफी इंटेलिजेंट होते हैं और किसी भी ट्रिक या ट्रेनिंग को असानी से सीख जाते हैं अलग-अलग लोग इनकी अलग-अलग हेर स्टाइलिंग करना पसंद करते हैं इन्हें अटेंशन बहुत ज़्यादा पसंद होती है अगर इन्हें इग्नोर किया जाए तो ये डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं लेकिन लव और केर से ये वापिस ठीक भी हो जाते हैं अगर आपको इन्हें पालना है तो इनकी डेली ग्रूमिंग का काफी ज्यादा ख्याल अपड़ेगा नामबर टू, पॉमेरेनियन डॉक इस कुटे को दुनिया के क्यूटेस डॉक के किताब से नवाजा जाता है क्यूंकर ये इतने छोटे और प्यारे होते हैं कि इनको देखते ही इन से प्यार हो जाता है ज्यादा तक सफैज रंग के गने बालों वाले ये डॉक्स चोटे से लेकर बड़े होने तक क्यूटनेस के सारे लेवस को पार कर जाते हैं बोल्ट, अनेजेटिक, स्मार्ट और क्यूट होने के साथ साथ ये चोटे से कुटे प्लेफुल भी होते हैं इनकी इनिक्वालिटी की वज़ा से ये किसी को गिफ्ट देने के लिए और घरों में रखने के लिए परफेक्ट आप्शन है ये खुद को काफी पहलवान समझते हैं इसलिए ये बड़े कुटों को देखकर अपनी पतली सी बाउं-बाउं की आवाज से उनको डुराने की कोशिश करते हैं हलाके दूसरे कुटों को इससे कोई फरक नहीं पड़ता इनको घर में रखने से पहले एक बात का खास क्याल रखें इन्हें सही तरीके से ट्रेनिंग की काफी ज़रूरत होती है क्यूंके ये काफी चुल्बली नेचर के होते हैं और एक जगा टिक कर नहीं बैठते दोस्तों आपके पास कौन सी डॉग ब्रीड है कमेंट सेक्शन में बताएं अब आते हैं हमारी टॉब वन ब्रीड पर जो क्यूटनेस में सब भी को पीछे चोड़ देते हैं इसकी क्यूटनेस की सबसे बड़ी वज़ा इनके एकान है जो सच में काफी बड़े होते हैं और प्यारे भी ये दिखने में बिल्कुल बटरफलाई की तरा दिखते हैं इन्हें खेलना काफी ज्यादा पसंद होता है और ये हर वक्त खेलने के लिए तियार रहते हैं यानि के छोटा पैकेट बड़ा दमाका वाली लाइन इनके लिए बिल्कुल परफेक्ट है इन्हें ट्रेनिंग देना बहुत ही आसान होता है ये Most Intelligent Dog Breeds की लिस्ट में आठवे नमबर पर आते हैं तो दोस्तो कैसी लगी आपको आज के हमारे ये वीडियो अगर आप चाहते हैं कि इस वीडियो का पार्ट टू भी बने तो कमेट सेक्शन में पार्ट टू लिखें अगर आपको ये वीडियो पसंदाई हो तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा मज़ीद वीडियो के लिए हमारा चैनल हिलम के मोती सबस्ट्राइब करें वीडियो देखने का शुक्रिया